हेलो my dear friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाऊंगी nimki. इसे परत वाले namak pare भी कहते हैं, मटरी भी कहते हैं। इसे आप सफ़र में भी ले सकते हैं। बच्चों को अगर हल्का फुल्का भूख लगे तो आप इसे दे सकते हैं, या शाम के स्नैक पे भी चाय के साथ इसे आप ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो प्लीज़ आप वीडियो को एंड तक देखना। तो ये एक बाउल ले लिया है, इसमें मैं एक कटोरी मैदा ले लूँगी और आधा चम्मच कलौंजी डालेंगे। कलौंजी डालने से हमारे जो namak pare है उसमें बहुत ही अच्छा सा स्वाद और फ्लेवर आ जाता है। और थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे। और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। और इसमें तीन चम्मच हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे। ऑयल थोड़ा सा हम ज़्यादा ही डालेंगे मैदा में। अगर हम ऑयल कम डालते हैं मैदा में तो जो हमारे namak pare हैं वो काफ़ी क्रिस्पी और खस्ता नहीं बनेगा, तो हमें ऑयल को ज़्यादा ही डालना है। अब ऑयल को हमें मैदे के साथ अच्छे से मिक्स करना है। तो देखिए मैं कैसे मिक्स कर रही हूँ, ऐसे आपको मसल मसल कर मिक्स करना है ऑयल को मैदे के साथ। अब देखिए ऐसे हमें बनने से मैदा बन रहा है तो ऑयल हमारा मैदे में अच्छे से लग गया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के मैदा में हमें सख्त सा डो बना लेना है। अगर आप सॉफ्ट सा डो बनाएंगे जो आपके namak pare हैं उसमें बबल्स आ जाएगा, तो हमें सख्त ही आटा लगाना है। तो देखिए हमने डो बना लिया है और हमारा डो काफ़ी सख्त है। अब इसको हम थोड़ा सा मसल के दस मिनट के लिए रख देंगे ऐसे ही। अब इधर हम साटा बना लेंगे। तो यहाँ पे दो चम्मच हम मैदा डालेंगे और दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे। अगर आपके पास घी हो तो आप घी भी डाल सकते हैं साटे में। अब मैदे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें ऑयल को। तो देखिए हमारा साटा भी बनके रेडी है दोस्तों। अब इसे हम साइड रख देंगे और जो 10 मिनट के लिए हमने आटा को रेस्ट में रखा था उसे हम थोड़ा सा और मल लेंगे और इसका दो लोई बना लेंगे। अब एक लोई को लेके हमें बेल के बड़ा कर लेना है इसको, और जैसे आप रोटी को बेलते हैं वैसे ही सेम आपको बेलना है इसे।
लेकिन इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, हमें इसे बेल के बड़ा कर लेना है और मोटा ही रखना है इसके लेयर को। तो आप देख सकते हैं मैं कैसे इसको बेल के बड़ा कर रही हूँ। ऐसे ही आपको बेल के बड़ा कर लेना है और कहीं मोटा कहीं पतला नहीं रहना चाहिए, चारों तरफ अच्छे से बराबर होना चाहिए हमारी जो रोटी है। दोस्तों बहुत ही आसान है namak pare बनाना। आप एक बार परत वाले namak pare ज़रूर ट्राई करना घर पर, आपको बहुत ही पसंद आएगा और बहुत ही इजी है इसको बनाना। और ये सारी चीज़ें हमारे घर पर अवेलेबल होता है दोस्तों। तो देखिए मैंने रोटी को बेल के बड़ा बना लिया है। अब इसमें हम एक चम्मच साटा डालेंगे और साटा को रोटी के चारों तरफ से अच्छे से लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कैसे लगा रही हूँ, ऐसे ही आपको लगा लेना है। अब इसे हमें रोल करना है। तो देखिए मैं कैसे रोल कर रही हूँ, ऐसे ही आपको रोल करना है और रोल को हमें थोड़ा टाइट ही करना है, इसके बीच बिल्कुल भी गैप नहीं होना चाहिए। तो देखिए मैंने रोल को कर लिया है। अब इसे हम थोड़ा सा ऐसे घुमाकर बड़ा कर लेंगे। अब इसे हम आधा इंच इसके गैप में ऐसे काट लेंगे और छोटे-छोटे इसके लोई बना लेंगे। अब मैं आपको एक लोई दिखाऊंगी। तो देखिए इसमें कितना सारा लेयर आया है। अब मैं सारे लोई को प्लेट में रख लूँगी। अब एक लोई को लेके ऐसे हमें पेड़ा बना लेना है। तो देखिए इसके अंदर जो लेयर है इसे हमें दबाकर बंद कर लेना है अच्छे से। तो आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ, ऐसे ही आपको करना है।
तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे पेड़े बना लिया है। अब एक पेड़े को लेके हमें पूड़ी जैसे बेल लेना है। तो इसे हमें हल्के हाथ से बेलना है फ्रेंड्स। तो पूड़ी को देखिए बेल के बड़ा कर लिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा साटा लगा लेंगे और अच्छे से पूड़ी के ऊपर चारों तरफ से लगा लेंगे। फिर इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे, फिर दोबारा ऊपर से ऐसे फोल्ड कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा हम दबा देंगे। फिर फोर्क चम्मच से ऐसे हम पिक कर देंगे।
तो देखिए हमारे परत वाला क्यूटी सा नमक पारे ये बन के तैयार है। ऐसे ही हम और एक बना लेंगे। तो देखिए और एक पेड़ा ले लिया है मैंने, इसे बेल लेंगे और इसे पूड़ी जैसे हमें बेल के बड़ा कर लेना है। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा साटा लगा लेंगे। साटा लगाने से क्या होता है फ्रेंड्स, जब वो हमारा नमक पारे बन के तैयार हो जाता है तो इसके अंदर बहुत ही अच्छा सा लेयर आ जाता है। और इसे ऐसे फोल्ड करके फिर से ऊपर से फोल्ड कर देंगे और दबा देंगे ऊपर से और फॉक चम्मच से ऐसे पिक कर देंगे। तो और एक हमारा क्यूटी सा नमक पारे बन के तैयार है। ऐसे ही हम सारा बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सारे नमक पारे बना लिया है। अब नमकी को तलने के लिए हम कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। तो देखिए गैस के ऊपर कढ़ाई बिठा दिया है, हम रिफाइंड ऑयल डाल देंगे और ऑयल को हम गर्म होने के लिए रख देंगे। तो ऑयल देखिए फ्रेंड्स हमारा गर्म हो गया है। ऑयल को हमने मीडियम गर्म किया है। ऑयल को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अब एक एक करके हम सारा nimki को डाल देंगे तेल के ऊपर और इसे हमें मीडियम टू लो पे फ्राई करना है, तभी हमारा नमक पारे बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी बनेगा। और इसे हमें बीच-बीच में ऐसे हिलाते भी रहना है। थोड़ी देर बाद देखिए हमारे नमक पारे का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब इसे हमें ऐसे अलट पलट कर देना है जिससे कि ये दोनों तरफ अच्छे से फ्राई हो जाए और अंदर से भी ये अच्छे से पक जाए। पाँच छः मिनट के बाद देखिए हमारा नमक पारे गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है। तो हमारा नमक पारे अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम nimki को एक प्लेट पे निकाल लेंगे और ऐसे ही हम दूसरे बैच भी ऑयल में डालकर फ्राई कर लेंगे। तो इसे हम गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राई करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा दूसरा बैच भी गोल्डन ब्राउन कलर नमक पारे बनके तैयार है। इसे हम प्लेट पे निकाल लेंगे। तो nimki ki recipe कैसी लगी दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आपको मेरी नई वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू. फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।